बस्तर के अंदरूनी इलाकों में जब आप रिपोर्टिंग करने जाते हैं तो कई समस्याओं और चुनौतियों का सामना तो करना पड़ता है। ये आपको हर किसी पत्रकार के रिपोर्टिंग के दौरान इस शब्द को आपने कई बार सुना होगा और कई बार मैं भी चुनौतियों का सामना करता हूँ, कई बार बोल देता हूँ, कई बार नहीं बोलता हूँ। लेकिन लोग बोलते हैं कि बस्तर के अंदरूनी इलाकों में जब आप जाते हैं तो सोते कहाँ हैं, खाते कहाँ हैं और इनकी व्यवस्था कैसे करते हैं। तो आज मैं बहुत अंदरूनी इलाकों में एक रिपोर्टिंग पे आया हूँ। ऐसे ही बैठा था तो मुझे लगा कि इस जानकारी को आपसे साझा किया जाए। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूँ और आप Bastar Talkies देख रहे हैं। दरअसल आज मैं दंतेवाड़ा ज़िले से किरंदुल की बड़ी बड़ी पहाड़ियों को किसी तरह से पार करके गमपुर ज़िले में आया हूँ। गमपुर गांव में, सॉरी, ये जो है बीजापुर ज़िले में पड़ता है। यहाँ एक बहुत बड़ी रिपोर्टिंग थी, बहुत बड़ी स्टोरी थी मेरे लिहाज से, आपके लिहाज से भी होगी। आप जब उस कहानी को देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये कहानी बड़ी। तो उस रिपोर्टिंग को करने आए और यहाँ पहुँचते पहुँचते शाम हो गई। पहुँचने के बाद थोड़ी बहुत रिपोर्टिंग हुई, हालांकि बहुत सारी कहानियाँ अभी छूटी हुई हैं। ये हुआ कि वापस लौटना चाहिए, लेकिन तब तक अंधेरा छा चुका था और वापस जाने का जो रास्ता था वो वापस जाने के लायक नहीं था। रात में कई तरह के खतरे हैं। पुलिस के अनुसार बहुत ज़्यादा नक्सल प्रभावित इलाका है, तो जिस रास्ते से आप गुजरेंगे तो हो सकता है कि नक्सली मिल जाए, हालांकि मिल भी जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जंगली जानवरों का भी खतरा है, तो वो आपको नहीं पहचानते, वो ये नहीं जानते कि भाई ये Bastar Talkies वाला है, बाकी लोग तो जानते भी हैं। तो इसी गांव में रुकना हुआ, रुकना हुआ तो अब आप देखिए कि इस गांव में रुका हूँ और रुकने के बाद आप विश्वास करें फील हो रहा है जैसे ससुराल में कोई दामाद आया। व्यवस्थाएं इतनी चाक चौबंद हैं। व्यवस्था क्या दिखाता हूँ, रुकने के लिए कहाँ रुका जाएगा तो सबसे पहले ग्रामीणों ने, ठंड का मौसम है, हालांकि ठंड जा रही है लेकिन हल्का ठंड है, शानदार आग जला रखा है और ये चारों तरफ खटिया लगा दी गई है। इसमें मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ कुछ और भी साथी हैं, तो उनके आ, सोने के लिए, मेरे सोने के लिए भी, और इस तरह से ये आग जला दी गई है। ये तो हो गया भाई सोने की व्यवस्था। अब ये हुआ कि खाना क्या खाया जाएगा, तो खाना खाने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये ये गमपुर का गांव है। रात के अंधेरे में भी हालांकि यहाँ की झोपड़ियाँ आपको नज़र आ रही होंगी और छोटी-छोटी झोपड़ियाँ हैं और कुछ नए मकान तैयार हो रहे हैं। ये सीमेंट ईंट की जैसा दिखने वाला ये जो दीवार है, ये मिट्टी के ईंट से बनाया गया है, जो ग्रामीण खुद बनाते हैं। तो हमारे भोजन की व्यवस्था की जा रही है। अच्छा, इसमें नखरा सबका अलग अलग है ना। जैसे मैं शुद्ध शाकाहारी हूँ तो मैं कुछ खाता नहीं हूँ, गांव वालों ने कहा भैया आप पत्रकार हैं, आए हैं तो आपके लिए देसी मुर्गा बनवा दें। तो मैं हाथ जोड़ा, भैया मैं देसी मुर्गा और अंडा कुछ नहीं खाता हूँ, तो हमारे लिए अलग से ये कुछ बन रहा है। क्या बना रहे भैया?
दाल बना रहे हैं।
अच्छा दाल है।
हाँ।
दाल में तो मसाला बड़ा तगड़ा लग रहा है। क्या क्या डाले हो?
टमाटर डालेंगे।
टमाटर। अच्छा क्या नाम है आपका?
मेरा ना हाँ बामन है।
बामन। बामन, ये मैं अबूझमाड़ गया था, वहाँ तो तेल वेल नहीं खाते, यहाँ तेल वेल डाले हो लग रहा है।
हाँ डाले हैं।
क्या क्या डाले हो इसमें?
वो जीरा उरा डालें और प्याज।
अच्छा, मेरे साथ कैमरे में मेरा सहयोग बादशाह खान जी कर रहे हैं। बादशाह खान जी थोड़ा सा दिखाइए क्या खूबसूरत ये जो, ये किसके लिए, मेरे लिए बना रहे हो क्या?
हाँ आपके लिए दाल सब मटन वटन नहीं खाते हैं ना?
नहीं नहीं, कुछ नहीं खाता हूँ।
हाँ इसलिए सिर्फ दाल बना रहे हैं।
अच्छा, कुछ सब्जी भी बनाओगे बस दाल ही में निपटाओगे?
हाँ दाल ही बन रहा है।
सब्जी नहीं खिलाओगे कुछ?
<laughs> बन जाएगा क्या पता नहीं लेकिन ये दाल बन रहा है।
अच्छा, ज़िम्मेदारी आपको दी गई है कि दाल बनाना।
हाँ।
अच्छा अच्छा, तो ये देखो इतना मेरा लिहाज रखा गया है कि मैं नॉनवेज नहीं खाता हूँ, तो मेरे लिए चूल्हा ही अलग बना दिया गया है ना। इसमें दाल बनाया जा रहा है और शानदार उसको जो है, आप ढाबे में जाएंगे तो दाल तड़का बोल लें या जो भी बोल लें, उस तरह के दाल हैं, उसमें मसाला बहुत शानदार तरीके से प्याज व्याज डाल के भूना जा रहा है।
दाल।
और अब मेरे जो साथी हैं जो नॉनवेज खाते हैं, उनके खाने की भी व्यवस्था की जा रही है बहुत शानदार तरीके से। आइए आपको उनके खाने की क्या व्यवस्था है वो भी दिखाता हूँ। मतलब मैं बता रहा हूँ कि बस्तर के बहुत अंदर जब आप जाएंगे ना, तो इतना खूबसूरत आत्मीयता के साथ आपके लिए सारी व्यवस्थाएं की जाएंगी। ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल चार पांच लोग बिल्कुल जुटे हैं और ये मैं और मेरे जो साथी हैं उनके लिए भोजन की व्यवस्था की जा रही है। तो भैया ये क्या बना रहे हो?
ये मछली बना रहा है।
मछली? अच्छा, तो और क्या क्या बना रहे हो मछली के साथ साथ?
मछली बना रहा हूँ और मुर्गा मटन बना रहा हूँ देसी वाला।
देसी मुर्गा और मटन भी है और मछली भी है, दाल भी है।
हाँ। हाँ दाल भी बना रहा हूँ। हाँ।
तो मैं तो नहीं खाता हूँ मुर्गा मछली है, तो सब्जी नहीं बनेगा?
मैं आपके लिए दाल बना रहा हूँ। सब्जी भी बना दूँगा वही केला का सब्जी एक बना दूँगा।
अच्छा, केला की सब्जी भी बनाया जाएगा।
हाँ हाँ।
तो मतलब मेरे जो साथी हैं जो नॉनवेज खाते हैं उनके लिए मुर्गा, मटन और मछली, ये सारी व्यवस्थाएं हैं। और उधर रखा हुआ है, मैं तो खाता नहीं हूँ इसलिए मैं देख नहीं पाता हूँ, तो दिखा भी नहीं पाता हूँ। मछली भी यहाँ कहीं रखी हुई है। और मैं क्योंकि मैं शाकाहारी हूँ तो मेरे लिए दाल अलग से दूसरे चूल्हे में बन रही है। यहाँ पे ये मांसाहारियों के लिए है ये व्यवस्था, तो ये सारी व्यवस्थाएं की गई हैं। अच्छा, दादा, ये बोल रहा था कि हम लोग सोएँगे कहाँ? सोने के लिए क्या व्यवस्था है?
नहीं अपन सोएँगे तो यहीं पर व्यवस्था है कटी है सब है।
और ठंड लगेगा तो?
तो कपड़ा उपड़ा है कमाल मन।
सबके लिए हो जाएगा?
हो जाएगा।
तो आप लोग परेशान तो नहीं हो रहे हैं?
नहीं परेशान नहीं हूँ। तो
मतलब ये तो नहीं लग रहा है कि लोग कितने लोग आ गए हैं, कहाँ से व्यवस्था?
नहीं ऐसे नहीं है ऐसे कुछ नहीं है लेकिन हमारे ही घर है लेकिन हम व्यवस्था तो करना पड़ेगा ऐसे ऐसे हो ही नहीं सकता।
अच्छा तो इसका पैसा ऐसा कितना देना पड़ेगा?
नहीं पैसा को कोई ज़रूरत नहीं है हमारे घर के मैं वो करवा रहा हूँ।
अच्छा पैसा का कोई ज़रूरत नहीं है, पैसा नहीं लगेगा, सब फ्री है मतलब मेहमान नवाजी है सब।
नहीं नहीं हाँ हाँ।
तो ये बस्तर के अंदरूनी इलाके की ये खूबसूरती है, उस बस्तर की जिसे आप बहुत जटिल मानते हैं, जिसे मानते हैं कि बहुत पिछड़ा हुआ है। मुझे लगता है कि पूरा देश इसी तरह से पिछड़ा हो जाए तो बहुत आगे निकल जाएगा, बहुत खूबसूरत हो जाएगा। कारण ये है कि वो जो दादा हैं, जो इस घर के मुखिया हैं, वो हमारे लिए सबके लिए व्यवस्था कर रहे हैं। जो मछली खाता है उसके लिए मछली, जो मुर्गा खाता है उसके लिए मुर्गा, जो मटन खाता है उसके लिए मटन, और जो मेरे जैसा कुछ नहीं खाता तो उसके लिए केले की सब्जी है और दाल, शानदार दाल। तो कैसा खाना बनेगा वो देख के मुझे समझ में आ रहा है। और आप देखें कि ये सारे जो युवा हैं ये अलग-अलग घर से हैं,
ना ये खाना बना हुआ है।
ये ये सब अलग-अलग घर से हैं। अब आप चावल देख लीजिए और इसी से समझिए कि हम कितने लोगों के लिए भोजन तैयार किया गया है। चावल तैयार है, मुर्गा पक गया है, मछली बन गई है, बस दाल और मेरे लिए केले की सब्जी के बन जाने का इंतज़ार है। सोने के लिए सबके लिए खटिया गांव के अलग-अलग घरों से आई हुई है। दादा ने बताया कि सबके ओढ़ने के लिए बिस्तर की व्यवस्था है। और सबसे खूबसूरत बात कि इसको लेकर किसी को, किसी के मन में इरिटेशन नहीं है कि अरे यार ये कौन आ गया है। सब खुश हैं और सब लालायित हैं और अपने मन से खुद ही चले आए हैं कि भाई ये जो पत्रकार आए हैं इनके लिए कोई व्यवस्था में कमी नहीं होनी चाहिए।
नहीं ना भैया इस गाँव में ना क्या है ना एक बहुत अंदरूनी अंदरूनी इलाके है।
हाँ, क्या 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 बोले दादा?
यहाँ नक्सल पर क्षेत्र है ये एरिया है कि एक तो यहाँ पर एक बिजली नहीं है कि पानी का पीने का पानी बहुत ये थोड़ा सा दिक्कत पड़ता है कि यहाँ स्कूल नहीं है कुछ नहीं है इसमें।
दादा, हम यहाँ की समस्या पे दूसरे वीडियो में बात करेंगे।
जी।
मैं यहाँ की समस्या पे ही आया हूँ बात करने के लिए, लेकिन अभी मैं ये बता रहा था कि गांव के लोग कितने खूबसूरत हैं।
जी जी। जी।
गांव की कई समस्याएं आप दूसरे वीडियो में देखेंगे, लेकिन अभी इस वीडियो में ये बता रहा हूँ कि इतनी समस्याओं के बीच बसा ये गांव और यहाँ के लोग इतने खूबसूरत हैं कि अगर आप यहाँ पे भटकते हुए पहुँच भी जाएंगे तो भूखे नहीं मरेंगे, रुकने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, अगर आप शहर में हैं तो ज़रूर आपके लिए समस्या है कि आप रुकेंगे कहाँ, खाएंगे कहाँ, क्योंकि वहाँ को एक एक कदम चलने के लिए भी पैसे की ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ सिर्फ प्रेम, मैंने अपने किसी वीडियो में कहा था कि बस्तर में प्रेम बहुत बचा है, तो ये वही प्रेम है जिस प्रेम का जिक्र मैंने किसी वीडियो में किया था। ये बस्तर का वही प्रेम है कि यहाँ पैसा नहीं लगता, सिर्फ प्रेम लगता है और प्रेम से सब हासिल कर लोगे आप बस्तर में। तो बस्तर की खूबसूरती, मुझे लगा कि बस्तर में हम रिपोर्टिंग करते हैं और कई बार बोलते हैं कि हम बस्तर के अंदरूनी इलाकों में बहुत तकलीफ़ों का सामना करके रिपोर्टिंग कर रहे हैं। तो मैं ये बता रहा था कि बस्तर में जब हम रिपोर्टिंग करते हैं तो गांव के लोग इतने खूबसूरत हैं कि जब हम रिपोर्टिंग करने के बाद अपना जब हम काम ख़त्म करते हैं तो वो लोग कितने आदर भाव से, कितना मेहमान नवाजी करते हैं, कितना स्वागत सत्कार करते हैं, तकलीफ़ नहीं होने देते भाई। ये सारी तकलीफ़ें आपके शहर में, हमारे बस्तर के गांव में तो बस बेहतरीन भोजन है। तो अगर अच्छा लगे वीडियो तो शेयर करें, बताएं सबको कि बस्तर के लोग कितने खूबसूरत हैं और मेहमान नवाजी कितनी खूबसूरत है। धन्यवाद।